सब्सक्राइब करें तो आप उसका रिफंड के लिए कैसे अप्लाइ कर सकते हैं या फिर अभी तो न्यू मॉडल स्टार्ट हो गया है न्यू ट्रेनिंग स्ट्रेक्चर अपिल केबल होगे सब्सक्राइब करते हैं अभी तो तीन प्रकार की ट्रेनिंग होती है आपकी एडिप होगी 30 देज की एडिप होगी जिसके लिए पेमेंट लगता है कितना पेमेंट लगता है मैं आधर वीडियो में बता चुका हूं ट्रेनिंग है उसमें आपको प्राइड कल ट्रेनिंग है तो वहां पर कोई फीज तो नहीं देनी होती है आपको स्टाइपन मिल जाता है ठीक है और 30 डेज की 30 to 60 डेज की से लडीपी होगी ठीक है उसके लिए भी कुछ फीज होगा ठीक है तो इनकेज जो है अगर जैसे आपने रइश्ट करा लिया तैन किसी भी कारण वस जो है आप उस ट्रेनिंग को कम्प्रेट नहीं कर पा रहे हैं या फिर आप स्टाड़ ही नहीं कर सकते हैं उस है कि अगर तो यह जो अगर आप इश्यू को जहां पांच सब्सक्राइन शेचंछ कर दिया है और आपर ही त्रेमिंग कर रही है तर जैसे के सचांसरे को रही है आपकी आज ट्रेनिंग स्टार्ट होने वाले सेवंद और आपने रिजिश्ट अलगी पहले कर दिया है ठीक है इसका मतब है आपको साइकेंड और फैब यह उससे पहले इंस्ट्ट को बता देना चाहिए बता बता देना होगा कि आप अपने जो ट्रेनिंग है उसको पहले बता देते हैं तो आपको 90% फी आपने पे की है ट्रेनिंग के लिए वह 90% उसमें से आपको वापस कर दिया जाएगा और इसके अलावाद जो है अगर आप पास दिन या फिर पास दिन से कम है चार दिन तीन दिन दो दिन करते हैं तो आपको क्योंब पचास परसेंट 50% of fee shall be refunded दुबार इसको पढ़ लेते हैं कि if candidate is providing information about the cancellation of her his seat five or less than five work in days prior to the date of commencement of training academic program booked or did not turn up to training program without any any prior notification ठीक है तो आपको जो है इस case में 50% fee shall be refunded ठीक है सबोजट आपने कल institute को बताए 6th of fab को बताए कि आपको फिर ट्रेनिंग नहीं करनी है और आपके ट्रेनिंग जो है 7th से start है तो आपको क्योंब आपकी half fees ही refund कर दी जाएगे यह सभी training के लिए applicable होगा MSOP training को छोड़ करके बहुत सार ट्रेनिंग है ठीक है अब अगर पहली बार देख रहोंगे वीडियो को ठीक है तो पहले तो मैं बता दूँ कि आप एक ऐसे चैनल पर आए हैं जहांपर आपको केवल CS से लेटेड आई CS से लेटेड जाने करी मिलेगी कोई भी other institute के बारे में नहीं मिलेगा तो अगर अब CS का refund क्यों नहीं किया जाएगा उसमें जो है जो गाइडलाइन जब आप अप्लाइ करता है MSOP के लिए तो आपको जो है बता दे जाता है उसमें जो गाइडलाइन से सेपरेटली बता दे जाता है यहां पर institute हैं वहीं लिखा है कि सभी ट्राइनिंग के लिए यह यह दोनों और रूल्स अप्लिकेबल होंगे बट MSOP के लिए अप्लिकेबल नहीं होगा क्योंकि रिफन्ट रूल्स फॉर्द में सब्सक्राइब कर सकते हैं अब अपने ट्रैनिंग का रिफन्ट कैसा ले सकते हैं यह वीडियो आपके लिए हेल्फुल रहे अगर आपको अच्छा लिएगा अभी तक अगर आप मेरे चैनल पे हैं तो आप कमेंट लिखिएगा कि कोई प्रॉब्लम आपको है या नहीं है देखे मिलते हैं नेक्स वीडियो में गाइस आप मिलते हैं नेक्स टाइम पर तब तक के लिए आप सभी का बहुत वाग देंगे